Students, welcome to my YouTube channel Shzclasses. Today we will discuss the next video about the carbon and its compounds. तो इस वीडियो में हम क्या देखेंगे, जो एनसीईआरटी की बुक है इससे पहले वाले वीडियो में हमने इसके कुछ हिस्से कंप्लीट किए हैं। अब हम देखेंगे इसका नेक्स्ट पार्ट। तो इसमें क्या हम देखेंगे हम, will you be my friend. तो ये किसके लिए बात है, कार्बन कंपाउंड्स के लिए बात है कि जो कार्बन है ना ये क्या करता है, कोवालेंट बॉन्डिंग बनाता है और इसकी कोवालेंसी होती है चार। तो इसके लिए ही जो इसका वर्सेटाइल नेचर भी होता है, ये हम इस पहले वाले वीडियो में देख चुके हैं। तो इस केस में हम क्या बोलेंगे कि जो कार्बन होता है वो हाइड्रोजन के साथ तो बॉन्ड बनाता ही बनाता है, साथ में किसके साथ बनाता है, जैसे हेलोजन हो गया, नाइट्रोजन हो गया, सल्फर हो गया, इनके साथ भी क्या बनाता है, बॉन्ड बनाता है। In hydrocarbon chain one or more hydrogen can be replaced by these elements. तो क्या होता है कि जब एक या एक से ज़्यादा हाइड्रोजन हो वो इससे रिप्लेस की जाए तो उस केस में क्या बोलेंगे कि हम कि जो कार्बन हाइड्रोकार्बन है कि उसमें अलग अलग चीज़ें लगा दी हमने हाइड्रोजन की जगह पे, हाइड्रोजन की जगह पे कुछ भी एलिमेंट लगाया तो उस केस में क्या बोलेगा कि हम जो अलग अलग लगाते हैं ना ग्रुप्स, उनको हम क्या बोलते हैं, Functional groups बोलते हैं, जो आज हम इस वीडियो में देखेंगे। ठीक है, लेकिन जो एक बात ध्यान में हमें क्या रखनी है कि जो वैलेंसी होगी कार्बन की वो डिस्टर्ब नहीं होनी चाहिए, वो हमेशा ही सेटिस्फाइड होनी चाहिए। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि जो Functional group होता क्या है, कि these heteroatoms and the group containing these confer specific property to the compound regardless the length and nature of carbon chain and hence are called functional group. देखो हमने देखा था कि हम या मीथेन ले या इथेन ले, कि क्या होता है इसमें, मीथेन ले या इथेन ले, इस केस में क्या होगा कि जो इनकी प्रॉपर्टीज होंगी वो क्या होंगी, बिल्कुल बिल्कुल सेम नहीं होंगी लेकिन ऑलमोस्ट सेम ही होंगी। लेकिन इस केस में क्या होगा कि जब हम हाइड्रोकार्बन किसके किसको बोलते हैं हम, जब कार्बन हो उसके साथ क्या हो, हाइड्रोजन हो। जब हम हाइड्रोजन को ऐसे ग्रुप से रिप्लेस कर दें कि जिसमें यो हेलोजन्स हो, तो उस केस में क्या होगा कि जो उसकी प्रॉपर्टीज हैं वो बदल जाएँगी। वो किस पे डिपेंड होगा, वो अलग अलग Functional groups पे डिपेंड होगा। तो सबसे पहले हम किसको लेके चलेंगे, जैसे हमने हेट्रो एटम ले लिया, क्लोरीन लिया है या ब्रोमीन लिया है, तो उस केस में हम क्या बोलेंगे, जैसे इसका जो Functional group हो जाएगा क्या, सी एल बी आर। ठीक है, इसका नाम लिखते टाइम हम क्या लिखेंगे, क्लोरो ब्रोमो। इसकी नेमिंग हम इससे नेक्स्ट वाली वीडियो में देखेंगे। आज बस आपको ये देखना है कि Functional group क्या होती है, कौन सी कंपाउंड में होती है, कौन से वो हेट्रो एटम को लिए होता है। तो जब भी हम देखेंगे कि जो C L B R iodine fluorine होते हैं वो क्या होते हैं, हेलोजन्स होते हैं, उनको हम क्या बोलते हैं, क्लोरो ब्रोमो आइडो फ्लोरो। उसके बाद ऑक्सीजन, ऑक्सीजन जिसमें होता है तो फर्स्ट सबसे पहला जो वो होता है, क्लास होती है इनकी, क्या होती है, एल्कोहल होती है। एल्कोहल में जो उसका Functional group होता है वो क्या होता है, ओ एच। ऐसे ही एल्डिहाइड होता है, एल्डिहाइड में क्या होता है, C double O H, C H O, जिसको हम बोलते हैं, शॉर्ट फॉर्म में लिया जाए तो सी एच ओ। इस केस में कीटोन में, इन दोनों में एल्डिहाइड कीटोन में इतना ही डिफरेंस होता है कि एल्डिहाइड में तो क्या होता है, मान लिया हमने यहाँ पे कोई भी एल्काइल ग्रुप लगा दिया, जैसे C H three C double bond O H, ऐसे यहाँ पे सी एच, ठीक है, ऐसे यहाँ पे लगा दिया सी एच थ्री सी एल। तो इस केस में क्या हुआ होगा कि ये तो क्या बन गया अपना एल्डिहाइड, और इस केस में क्या होगा कि दोनों ही साइड क्या हों अपने एल्काइल ग्रुप हों, तो उस केस में हम इसको क्या बोलेंगे, कीटोन बोलेंगे। एल्डिहाइड कीटोन का जो डिफरेंस है वो क्या है कि इसमें तो क्या होगा, एक एच लगा होगा जिस भी कार्बन के साथ डबल बॉन्ड ऑक्सीजन लगा है, लेकिन इसमें दोनों ही साइड क्या लगे होंगे अपने सी एच थ्री या C R T C two H five alkyl groups लगे होंगे। कार्बोक्सिलिक एसिड में क्या होता है कि एक साइड तो अपना ये एल्काइल ग्रुप होता है, उसके बाद C double bond O O H, ये जो इनके Functional group हैं ये आपको याद होने चाहिए। क्या एल्कोहल में तो क्या हो जाएगा कि कोई भी एल्कोहल ओल, इससे भी देख सकते हैं हम, इसके लिए जो ये यूज होगा ना वो हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे इसकी नेमिंग में कि इसके लिए ओल यूज होता है, इसके लिए अल यूज होता है, ठीक है, इसके लिए ओ एन यूज होता है, ऐसे ये बाद में देखेंगे हम। अब देखो सबसे पहले क्या है, अल्कोहल है। अल्कोहल में क्या है कि एल्काइल ग्रुप के साथ क्या होना चाहिए, ओ एच Functional group होना चाहिए। एल्डिहाइड में C double bond O H functional group होना चाहिए। कीटोन में C double bond O C H three C two H five ये Functional group होना चाहिए। कार्बोक्सिलिक एसिड में क्या हुआ, C double bond O H ये होना चाहिए। तो ये तो क्या हो गए अपने Functional group. अब हम देखेंगे कि जो Homologous Series ये होती है वो क्या होती है। तो देखो Homologous Series हम किसको बोलेंगे, such a series of compounds, कि कंपाउंड्स की ऐसी series in which the same functional group constitute for hydrogen in a carbon chain. कि देखो Functional group तो सेम हो लेकिन है ना जो अपनी ये कार्बन है ना ये डिफरेंस हो जाएगी, मतलब इसमें तो एक कार्बन है सी एच थ्री है, सी टू एच फाइव है, दो कार्बन है तो हम इथ यूज करते हैं, तीन कार्बन है तो हम प्रोप यूज करते हैं, चार कार्बन है तो हम ब्यूट यूज करते हैं। और जो ओ एल होता है वो किसके लिए होता है, अल्कोहल के लिए होता है। तो इनकी जो प्रॉपर्टीज होंगी वो क्या होंगी, ऑलमोस्ट ही सेम होंगी। और इनके बीच में Homologous Series की पहली सबसे पहली बात क्या है कि इसमें क्या होगा, सेम Functional group होगा, फर्स्ट पॉइंट इसका ये है। सेकंड क्या है कि इसमें बस एक सी एच टू यूनिट का डिफरेंस होगा। कैसे कि इसमें तो देखो एक कार्बन है, इसमें दो कार्बन है, तो एक ही कार्बन का डिफरेंस हुआ है, यहाँ से यहाँ पे गई तो एक कार्बन का डिफरेंस है, ऐसे यहाँ से यहाँ पे गई भी तो भी एक ही कार्बन का डिफरेंस है और दो एच का डिफरेंस है। उसके बाद जब हम इसके मेल्टिंग बॉइलिंग पॉइंट की बात करते हैं तो वो क्या होगा, बढ़ते चले जाएँगे, जैसे जैसे क्या होगा उसका जो मॉलिक्यूलर मास है वो बढ़ेगा, वैसे ही क्या होगा इसके जो मेल्टिंग पॉइंट है बॉइलिंग पॉइंट है वो भी क्या चले जाएँगे, बढ़ते चले जाएँगे। ठीक है, तो आज के लिए इतना काफ़ी है। कल देखेंगे कि हम Functional group के साथ ही जो भी कार्बन कंपाउंड है उनकी जो नेमिंग कैसे कर सकते हैं, सुफिक्स क्या होता है, प्रीफिक्स क्या होता है। तो आज के लिए इतना काफ़ी है। Thanks for watching.